हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रजनी और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आलू की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, पर मैं जो आज आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी ये बहुत ही नया है और बहुत ही मज़ेदार। तो इस रेसिपी को देखने के बाद आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे ले लिए हैं उबले हुए आलू और इसे हम फॉर्क से प्रिंक कर देंगे कम से कम सात से आठ बार। अगर आपके पास बड़े साइज़ के आलू हैं तो आप उसे भी यूज़ कर लें, कट कर लें बीच से। तो देखिए सारे आलू को मैंने अच्छे से प्रिंक कर लिया है। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि घर की देखिए फ्रेश दही है, बिल्कुल मैंने इसे फेंट लिया है। तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच हम दही डाल देंगे इन आलूओं के ऊपर। बहुत ही चटपटी ये सब्ज़ी बनती है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बहुत ही कम और बेसिक मसाले के साथ इसे हम बनाएँगे। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ चौथाई चम्मच हल्दी और यहाँ पे ऐड कर देंगे काली मिर्च का पाउडर, बिल्कुल फ्रेश कूटी हुई है काली मिर्च, तो इसे भी यहाँ पे हम ऐड कर देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। और यहाँ पे मैं बहुत ही थोड़ा सा नमक भी यूज़ कर रही हूँ, तो नमक को हम यहाँ पे डाल देंगे। और यहाँ पे एक छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च का पाउडर है, इसे भी यहाँ पे डाल देंगे, तो इससे बहुत ही बढ़िया कलर आएगा आलूओं में। तो देखिए इन्हें हम सारे मसाले को डाल दिए हैं और इसे हम टॉस कर लेंगे। तो इससे क्या होगा कि दही मसाले आपस में बढ़िया से मिल जाएंगे। तो इसे हम साइड में करके रख देंगे। तो देखिए मसाले कितने बढ़िया से लग गए हैं आलूओं के ऊपर। तो इसे हम कुछ देर के लिए साइड में करके रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ा ली है गैस पे, और जैसे ही कढ़ाई गर्म हुई है तो ये कसूरी मेथी मैंने डाल दिया है और इसे हम थोड़ी देर के लिए सेक लेंगे। बहुत ही जल्दी ये भुन जाता है। तो देखिए अच्छी सी खुशबू आ रही है, तो इसे मैं साइड में कर लूँगी। तो देखिए वापस से मैंने एक कढ़ाई चढ़ा ली है और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ सिर्फ एक table spoon oil, mustard oil का यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पे। आपको अगर घी पसंद हो तो घी डाल लें। तो एक इंच का टुकड़ा अदरक है, इसे भी यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी तेल में। और चार हरी मिर्च हैं, बीच से मैंने कट कर दिया है मिर्च में, तो इसे भी यहाँ पे ऐड कर देंगे। आप कट कर ले मिर्ची में, नहीं तो फिर बहुत ही छींटे पड़ते हैं जब मिर्ची भुनने लगती है तो। और यहाँ पे आठ से दस लहसुन भी ऐड कर दिया है, तो साथ के साथ इसे हम भून लेंगे। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ, देखिए यहाँ पे मैंने पाँच से छः स्प्रिंग अनियन है, इसे मैंने रफली चॉप कर लिया है, तो यहाँ पे ऐड कर देंगे इसको। बहुत ही बढ़िया ये सब्ज़ी लगती है। तो इसे साथ के साथ हम थोड़ा सॉफ्ट होने तक के लिए पकाना है, ज़्यादा नहीं भूनना है इसे, बस सॉफ्ट हो जाए तो। तो यहाँ पे देखिए मैं डाल रही हूँ हरा धनिया, बिल्कुल मैंने इसे कट नहीं किया है क्योंकि इनको सभी को हमें पीसना ही है, तो बस साथ में ये सॉफ्ट हो जाए इतना ही इसे पकाना है। आपको तो पता ही है स्प्रिंग अनियन कितना हेल्दी होता है और हमें इसका यूज़ करना भी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हमारे मसाले सॉफ्ट हो गए, तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम ठंडा होने देंगे। तो मसाला देखिए बिल्कुल ठंडा हो गया है, तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के इसका स्मूथ सा पेस्ट बना के मैं तैयार कर लूँगी।
तो देखिए मसाला हमारा तैयार है। अब हम आते हैं आलूओं पे। तो आलू देखिए अच्छे से मैरिनेट हो गया है। तो 15 से 20 मिनट हो चुके हैं आलू को मैरिनेट किए हुए। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई रख दी है गैस पे और इसमें चार टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। तो इस और ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो इन आलूओं को हम अच्छे से इसमें फ्राई कर लेंगे। तो देखिए जब आलू एक साइड से हमारा सुनहरा हो जाएगा तो दूसरी तरफ़ भी हम ऐसे उलट पलट करके दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक लेंगे आलूओं को। देखिए इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है आलूओं में तो इसे हम आलूओं को बाहर निकाल लेंगे तेल से। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी ये लगती है और बहुत ही कम समय में बनके ये तैयार भी हो जाती है। तो देखिए आलूओं को मैं इस तरीके से निकाल लूँगी। तो देखिए आलू का कलर कितना ज़बरदस्त लग रहा है। तो देखिए बची हुई जो तेल है इसी का हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक बड़ी इलायची और यहाँ पे डाल रही हूँ दो हरी इलायची, छोटी वाली इलायची और सूखी मिर्च है दो, इसे भी यहाँ पे ऐड कर देंगे। एक दालचीनी का टुकड़ा है, इसे भी ऐड कर देंगे। दो तेज पत्ते हैं, इसे भी ऐड कर देंगे। जीरा डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच। आप कुछ मसाले जो ना पसंद हो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। अचार मैंने यहाँ पे लौंग डाल दिया है। तो इन सारे मसाले को अच्छे से हम चटकने देंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच खसखस, जिसे पोस्तो भी कहते हैं, इसे भी यहाँ पे डाल देंगे और साथ के साथ इसे हम भून लेंगे। तो देखिए मसाले हमारे चटक गए हैं तो यहाँ पे कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो एक छोटी चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और इन्हें हम अच्छे से तेल में मिला लेंगे। तो सूखे मसाले अच्छे से भुन जाएँगे। तो जो ये ग्रीन पेस्ट मैंने तैयार करके रखा है, इसे भी इसी स्टेज पे हम यहाँ पे ऐड कर देंगे और इसे हम चलाते जाएँगे। तो मसाले तो जब हमने भून लिए थे तब पकी गए थे, लेकिन थोड़ी देर के लिए इसे हमें और भून लेना है। तो देखिए मिला लिया अच्छे से। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ तीन बड़े चम्मच दही, बिल्कुल फ्रेश दही है, यहाँ पे आप खट्टी दही यूज़ ना करें। और अगर आपको दही ना पसंद हो तो आप यहाँ पे टमाटर ऐड कर लें। जब हमने मसाले भुने थे उसी में आप टमाटर भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे टमाटर नहीं डाला है, तो यहाँ पे मैं दही का यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। तो देखिए दही बहुत अच्छे से भुन गया है और चारों तरफ़ से ऑयल रिलीज़ कर दिया है। तो यहाँ पे इसे एक से दो बार इस तरीके से हम मिला लेंगे मसाले को।
और यहाँ पे हम क्या करेंगे कि मिक्सर जार में जो थोड़े बहुत मसाले लगे हुए थे तो उसी में मैंने पानी ले लिया है और इस पानी को यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी। तो इसकी पतली सी ग्रेवी अभी हमें रखना है, क्योंकि आलू जब डालेंगे तो वो बहुत ही पानी एब्जॉर्ब करेगा। तो इसी, इस टाइम पे पतली ग्रेवी रखेंगे। बाद में अगर आपको पसंद हो तो आप इसे गाढ़ा कर सकते हैं, पर अभी हमें पतली ग्रेवी रखनी है इसकी। तो देखिए मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। तो ग्रेवी यहाँ पे मुझे थोड़ी गाढ़ी सी लग रही है तो यहाँ पे मैं थोड़ा पानी और ऐड कर दूँगी। तो ग्रेवी यहाँ पे मैं पतली ही रखूँगी क्योंकि आलू बहुत ही ग्रेवी एब्जॉर्ब करेगा। तो यहाँ पे एक चम्मच मैं यहाँ पे किचन किंग मसाला यूज़ कर रही हूँ। अगर ये अवेलेबल ना हो घर में तो आप गरम मसाला भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग लास्ट में नमक डाल रही हूँ। तो अभी इस मसालों को मिक्स कर देंगे और इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। तो ग्रेवी में देखिए एक अच्छी सी बॉयल आ गई है और इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा रही हूँ। अभी बिल्कुल पतली सी है। जब आलू हम डाल देंगे तो उसके बाद अगर आपको गाढ़ी करनी हो तो उसके बाद आप इसे थोड़ा उबाल के गाढ़ा सा कर लें। तो ये कसूरी मेथी जो मैंने सबसे पहले रोस्ट करके रखी थी, इसे थोड़ा क्रश करके इस तरीके से डाल देंगे तो इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और देखिए ये जो आलू हमने फ्राई करके रखी थी, इसे भी यहाँ पे हम ऐड कर देंगे। तो बस हमारी सब्ज़ी ये बहुत ही मज़ेदार सी तैयार है। बहुत ही बढ़िया ये सब्ज़ी हमारी तैयार है। एक दो बार इसमें उबाल आने देंगे, बस हो गया और हमें कुछ नहीं करना है। तो सब्ज़ी हमारी तैयार है। आप गर्मा गर्म इसे सर्व करें और एंजॉय करें।